pragatisheel samajwadi party लोहिया की लोहिया वाहिनी का आज एक कार्यक्रम हुआ है, मीटिंग हुई। इसमें मौजूद हैं राष्ट्रीय महासचिव पार्टी के आदित्य यादव। उनसे बात करते हैं कि इस लोहिया वाहिनी की मीटिंग में उन्होंने क्या संदेश दिए। आदित्य जी, आप इस पार्टी में सबसे कम उम्र के, किसी भी राजनीतिक दल के सबसे कम उम्र के राष्ट्रीय महासचिव हैं। इतनी बड़ी जिम्मेदारी इतनी कम उम्र में,
देखिए, जिम्मेदारी तो जिम्मेदारी होती है। हम तो ये कहेंगे बड़ा छोटी कोई जिम्मेदारी नहीं होती, हर निष्ठा से करना चाहिए, चाहे बड़ी हो या छोटी जिम्मेदारी हो। और मैंने जैसा बताया, आज हम लोगों ने लोहिया वाहिनी की बैठक पहली प्रथम बैठक करी है, तो हम लोग अपनी पूरी निष्ठा से pragatisheel samajwadi party को आगे बढ़ाने वाले हैं।
कम उम्र में ये इतनी बड़ी जिम्मेदारी, राष्ट्रीय महासचिव जैसा कि इतने सारे बड़ी पार्टियों के साथ आपको मिलना जुलना होगा।
हाँ, तो आज का समय नौजवानों का है। मैं तो ये मानता हूँ कि आपको और दूसरे दलों को खुशी होनी चाहिए, क्योंकि अपने हर भाषण में वो कहते हैं कि नौजवान को आगे आना चाहिए, नौजवान को आगे आना चाहिए। तो आज नौजवान आगे आया है तो उसको आशीर्वाद दें, उसको आगे बढ़ाने का काम करें।
आपने आज लोहिया वाहिनी की इस मीटिंग में युवाओं को संदेश दिया कि वो परिवार के विवाद को लेकर के कुछ टिप्पणी ना करें।
मैंने ये नहीं कहा, मैंने कहा कि इन बातों को अब पीछे छोड़ें, क्योंकि हमारे पास और बहुत बड़ी चुनौतियां हैं। आज के समय में जो समाज की हालत है, जो कानून व्यवस्था की हालत है, वो बहुत बड़ा मुद्दा है। परिवारवाद और ये सब बातें तो अब ख़त्म हो चुकी हैं, इनको पीछे छोड़ने का समय आ गया है। अब समय है जनता की जो समस्याएं हैं, जो सरकार नहीं सुन रही है जनता की, उसको कहीं ना कहीं जनता के समक्ष रखने का काम है, वो जिम्मेदारी हम निभाना चाहते हैं।
नहीं, लेकिन लोगों के अंदर तो आक्रोश इस तरीके का है कि वो बदला लेना चाहते हैं, जो अपमान हुआ है उस अपमान का बदला। तो आप कह रहे हैं कि सब लोग शांत हो जाएं, ये शांत हो करने।
देखिए, बदला लेने का और तरीका है। बदला हम उनसे नहीं लेना चाहते, बदला हम मौजूदा सरकार से लेना चाहते हैं। जिस तरीके का व्यवहार वो जनता के साथ कर रही है, जिस तरीके का व्यवहार वो किसान के साथ कर रही है, जिस तरीके का व्यवहार जो बेचारे अध्यापक यहाँ के धरना दे रहे हैं उनके साथ कर रही है, मैं उनसे सीधे लड़ाई मानता हूँ अपनी। उनसे हम बदला लेना चाहते हैं, उनसे हम ये जानना चाहते हैं कि कब उनको हक मिलेगा।
आपने एक और बड़ी बात कही कि राजभवन जाना शिवपाल जी का एक बड़ी घटना थी
देखिए, आप सबको पता है 144 धारा लागू है वहाँ पे। इतना बड़ा कार्यक्रम होता है और प्रशासन, सरकार उसके खिलाफ कुछ भी नहीं करती है। क्या हम इसको ये माने कि किसी एक व्यक्ति विशेष की पक्ष लेने की बात की सरकार ने, जबकि सरकार तो निष्पक्ष काम करने की बात करती है। तो इस तरीके का रवैया अगर अपना रही है सरकार तो बहुत दुखद बात है ये। और मैं मानता हूँ हमारे नेता माननीय शिवपाल सिंह जी इससे बहुत आहत हुए, इसी वजह से उन्होंने अपनी बात गवर्नर साहब के समक्ष रखने।
है, जो बता रहे हैं कि चुनाव लड़ने के लिए पार्टी उनकी तैयार हो रही है और अभी जो रैली होने जा रही है उस रैली में युवाओं पर बड़ी जिम्मेदारी रहेगी, युवाओं के मुद्दे उठेंगे। लेकिन सबसे बड़ी बात उन्होंने कही है कि परिवार के झगड़े को अब वो भूल जाना चाहते हैं। ETV के लिए लखनऊ से अखिलेश तिवारी।